कुरोना वर्स के संख्रमन में पूरे देश में होट्सपॉट बन कर उभरे इंदौर में एक बार फिर लॉकडाउन लागू करने के बारे में कल फैसला लिया चाहेगा आज डॉक्टरों के साथ आयजित प्रशासंग के बैठक में इंदौर में बढ़ती मरीजों की संख्या पर चिंता चताई गई जिला प्रशासंग के दुआरा आज इंदौर शहर के प्रमुक डॉक्टरों की बैठक रेसिडेंसी कोची पर बुलाई गई थी इस बैठक में इस बात पर विचार मश्च किया गया कि इन दौर में पिष्टे दो दिनों से हर दिन 90 कोरोना पॉजिटिफ केज जो सामने आ रहे हैं उससे क्या निशकश निकल रहा है इन दौर में बनी नई स्थिती पर इस बैठक में चिंता जताई गए डौक्टो की ओर से इस बैठक में कहा गया कि वर्दमान हालात में यदि हमें मरीजों के संख्या पर नियंदरन पाना है तो एक बार से लौकडाउन लागू किया जाना चाहिए प्रस्ताव ये है कि शहर में साथ दिन के लिए लौकडाउन लागू कर दिया चाहे इसके साथ ही एक प्रस्ताव ये भी है कि शहर के कुछ प्रमुक व्यपपारिक शेतर जहां पर की ज्यादा भी लग रही है उन्हें खोलने की अनुमती को समाप्त कर दिया जाए इन सारे प्रस्ताव पर कल सुमवार को इन दौर में होने वाली क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटी की बैठक में विचार किया जाएगा ध्यान रहें कि इस कमिटी में जिला परशासंग के अधिकारियों के साथ ही साथ सभी विधायक सांसर तदा दोनों प्रमुक पार्टी भाषपा और कॉंग्रेस के वरिष्ट रनेता शामिल है कल की इस बैठक में है फैसला लिया जाएगा कि क्या इन दौर में वापस लागू किया जाना चाहिए कि बारीज यादा बढ़े हैं संख्या में और कुछ सीरियोज भारीज भी या रहा है तो चिंता है डाक्टर को मुझे लगता है उसी चिंता के आधार पर हम कल क्राइस मेरेजमेंट की बैठक लेंगे और उसमें इंड़े लिए लिए बैठक इसली थिए कि शहर के सभी जो में करोना के शहर में चल रहे हैं अस्पतालों में और किस परकार के मरी जा रहे हैं अस्पतालों में कितना अस्पताल के संजलों का या डॉक्टर से क्या उप्दूरेशन है वारेल लोड को लेकर के और किस परकार से जो यह संख्या बढ़ी है किस परकार किस तिशा में जा और निशान खरे थे उसके और सभी से चर्चा कि हम वह दॉक्तर से और डॉक्तर के जनरल ऑब्जरुशन यह था कि संख्या कुछ बढ़ी है और संख्या बढ़ी है यह सही है संख्या परदे कारण यह भी है कि हम लोग करोना अभियान की तद शर्वे भी करा रहा हैं 60-70% उस यह सही वक्त है कि इसके लिए क्या रेक्टिप्रिकेशन मेजर सोने चाहिए शहर में फिर यह भी बात की दॉक्तर से कि कारण क्या है सब्जियों का तो सब्जी विक्रेटाओं से यह सब्जी मंडी के माध्यम से जो चीजें आई हैं ग्रामिट शेत्रों में भी गई हैं श जो इस पेकार से लोग वहां पर बिना मास्क यूज किया और इस पर लपरवाही से लोग खा रहा हैं फ्री ओकर करके और किसरा जो मार्केट में जो मिक्सी जो जो दुकानदारों को सथियत करने का रखने का बोला गया था जो वहां के सब्सक्राइशन में दी गई ती वह का नहीं लगाना भी एक चाहिन कहीं एक कारण बनता हुआ दिख रहा है इस सब चीजों पर काफिक इंडियों चर्चा भी आम दाओंगे जनरल ऑप्जरेशन डॉक्टर्स के यह कुछ शहर में करना चाहिए ताकि मिक्सिंग कम होई लोगों भी और ताकि जो अभी ट्रीक् की शुरुवात एक तरह से इंदौर में इंडिकेशन की रूप में देख रही है तो सभी डॉक्टर्स एक मत से सहमत है कि कोई ऐसी कारवाई होनी चाहिए या इस तरह के प्रकॉशन लेने चाहिए कि लोगों का मुवमेंट डेस्ट हो लोगों का मिक्सिंग कम हो और किस पर अश्र होता है कि दुकांदार आहम जो भी लापरवही कर रहे हैं दूसरा अगर आप जेल लूड़ी सिती देखें हैं शहर में तीसरा आप सिंधी कॉनली मार्केट की सिती देखें आप चुईत्रां फलसबजी मंडी की सिती देखें और ऐसा नहीं है कि वहां पर टीवें करें नहीं है चेक्नी किया है और उसके बावजूत भी हर समय हर जगा हर स्थान पर शासन किया नगर निगम किया पुलिस की टीम नहीं खड़ी रह सकती है कुछ जनता को भी समझना चाहिए है जनता के साथ जुड़े हुए जो एस्सेशिएशन हैं जिन लोग के जिन लोग कमिट्मेंट्स पर हम लोड़े अन्बतिया जा रही की थी उनको भी समझना चाहिए थोड़ा तो गई निगे वालेशन हुए है वही रीजन है और यह चीज ना के बुल इंदौर में है देश के अन शहरों में थोड़ा ट्रेजिक्ट्री जाह देजिस उठी है पर हां है कि अब यह थोड़ा बहुत रखिफिक्शन में दर्स ली जाएंगे तो मेरे काल से जो उच्छाल आ रहा है देश में उससे बन बस सकते हैं